हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गिलोय से मिलने वाले पांच बहुत ही अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में। गिलोय एक बहुत ही प्राचीन समय से यूज़ होने वाली जड़ी बूटी है जो कि आयुर्वेदिक मेडिसिन में आमतौर पर यूज़ की जाती है आपकी इम्युनिटी को इन्हांस करने के लिए, इम्युनिटी को बढ़ाने के लिए। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गिलोय के जो बेनिफिट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपकी इम्युनिटी तक लिमिटेड नहीं है। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो गिलोय से आपको मिलते हैं। लेकिन यहाँ इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ पांच ऐसे हेल्थ बेनिफिट्स बताने वाला हूँ जो कि पूरी तरह से साइंटिफिकली प्रूवन हैं और सबसे मेन बेनिफिट्स हैं गिलोय को इस्तेमाल करने के। तो अगर आप जानना चाहते हैं गिलोय के इन बेनिफिट्स के बारे में तो इस वीडियो में मेरे साथ बने रहिएगा। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको गिलोय के बारे में इस वीडियो से मिलने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का कंटेंट, इस तरह की वीडियोज़ आपको आने वाले समय में भी देखने को मिलती रहेंगी। पहला बेनिफिट जो कि गिलोय को इस्तेमाल करने से आपको मिलता है वो है आपकी इम्युनिटी एनहांस करना, इम्युनिटी बूस्ट करना। I am sure इसके बारे में आप लोगों को पहले से ही थोड़ा बहुत पता होगा कि गिलोय आपकी इम्युनिटी बूस्ट करती है, लेकिन फर्दर मैं आपको बताना चाहूँगा कि गिलोय के अंदर बहुत सारे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपकी बॉडी में घूम रहे फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ गिलोय जो होती है ये हमारे ब्लड को भी प्यूरीफाई करती है और अलग अलग तरह के इन्फेक्शन से, चाहे वो वायरल इन्फेक्शन हो, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, चाहे वो फंगल इन्फेक्शन हो, सभी तरह के इन्फेक्शन से हमें सेफ रखती है गिलोय। तो अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है या आप बदलते मौसम में अपने आप को अलग अलग तरह की बीमारियों से सेफ रखना चाहते हैं, इन्फेक्शन से दूर रहना चाहते हैं, तो उस केस में आप गिलोय को इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा सबसे मेन बेनिफिट जो गिलोय को इस्तेमाल करने से आपको मिलता है वो है वेट लॉस। जी हाँ, weight loss. I am sure कि इसके बारे में शायद आपको पता नहीं होगा कि गिलोय लेने से आपका वेट लॉस भी होता है। गिलोय के अंदर दो चीज़ें पाई जाती हैं, एक होती है एडिनोपेक्टिन और एक होती है लेप्टिन, और ये दोनों ही चीज़ें आपकी बॉडी में वेट कंट्रोल करने का काम करती हैं, बॉडी के डेवलपमेंट में हेल्प करती हैं और ओवरऑल आपकी बॉडी में जो एक्सेस वाटर होता है उसको एक्सक्रीट आउट करने में मदद करती हैं। तो आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के अंदर जो एक्सेस वाटर वेट है उसको ये गिलोय कम करने का काम करती है। अक्सर वाटर वेट ज़्यादा होने की वजह से हमारी बॉडी के अंदर पफीनेस, फ्लफीनेस, थुलथुलापन या सुबह उठने के बाद हमारे चेहरे के ऊपर भारीपन, आंखों के नीचे पफीनेस हमें महसूस होती है। तो गिलोय का रेगुलर इस्तेमाल करने से, क्योंकि ये एक्सेस वाटर हमारी बॉडी से निकल रहा है, तो काफ़ी हद तक हमारी जो बॉडी के अंदर ये एक्सेस वेट है जो कि पानी की वजह से बढ़ गया है, वो कम होने में मदद करती है। इसके अलावा बॉडी से एक्सेस टॉक्सिन्स को रिमूव करने का काम भी गिलोय करती है और हमारी बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है उसको भी एनहांस करने का काम करती है। और ये सभी चीज़ें मिलकर हमें ओवरऑल वेट घटाने में काफ़ी हेल्प करती हैं। अगर आपको डायबिटीज़ है और आपका ब्लड शुगर बढ़ा रहता है तो उस केस में भी गिलोय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। गिलोय को इस्तेमाल करने से आपका ब्लड शुगर कम होता है, क्योंकि गिलोय आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा देती है और इंसुलिन का जो प्रोडक्शन है, जो फंक्शन है, उसको भी एनहांस करती है। तो ओवरऑल ये सभी चीज़ें मिलके आपकी बॉडी में ब्लड शुगर को कम करने का काम करती हैं। और जिन लोगों को डायबिटीज़ है, अगर वो गिलोय का रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो ये देखा गया है कि उनकी जो ब्लड शुगर है वो काफ़ी स्टेबल रहती है। गिलोय हमारी बॉडी के अंदर डाइजेशन को भी इम्प्रूव करती है और लीवर फंक्शन को भी इम्प्रूव करती है। अगर आपको भूख की कमी है या आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है या डाइजेशन ठीक से नहीं होता है या पेट से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो उस केस में आप गिलोय का इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी बेनिफिशियल होती है ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए। अगर आप ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स चाहते हैं डाइजेशन के लिए गिलोय के इस्तेमाल के साथ, तो उसके लिए आप गिलोय के जूस के अंदर आंवला जूस भी मिला सकते हैं और ये दोनों चीज़ें मिलके आपको ज़्यादा बेटर इफेक्ट देंगी आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए। गिलोय का एक बहुत अनकॉमन बेनिफिट जो है, जिसके बारे में ज़्यादातर लोग नहीं जानते हैं, वो है आपकी स्ट्रेस को मैनेज करना। यानी गिलोय इस्तेमाल करने से आप अपनी स्ट्रेस को कम कर सकते हैं। जी हाँ, ये बात पाई गई है रिसर्च में कि जो लोग रेगुलर इस्तेमाल करते हैं गिलोय का, उनको स्ट्रेस कम करने में काफ़ी मदद मिलती है। और इसके साथ साथ आपकी मेमोरी भी इम्प्रूव करता है गिलोय, और मेंटल अलर्टनेस और मेंटल पावर और ओवरऑल आपका जो दिमाग का संतुलन है उसको मेंटेन करने का काम भी करती है गिलोय। तो अगर आपको कोई भी मेंटल प्रॉब्लम है, कोई आपको कंसंट्रेट करने में प्रॉब्लम होती है, या आपको बार बार चीज़ें भूलने की प्रॉब्लम है, या फिर आपको चीज़ें याद करने में दिक्कत रहती है, या फिर आपको स्ट्रेस रहती है, स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है जो आजकल हर दूसरे इंसान को किसी न किसी शक्ल में होती है, तो इन सभी चीज़ों को मैनेज करने के लिए आप गिलोय इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए।
तो अब बात कर लेते हैं कि गिलोय को आपको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए और कितनी डोज में इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए, गिलोय को इस्तेमाल करने के लिए जो बेस्ट टाइम है वो है सुबह खाली पेट। एक ग्लास गुनगुना पानी आप ले लीजिए और उसके अंदर दो से चार टेबल स्पून तक आपको मिलाना है गिलोय जूस और इसको सुबह सुबह आप इस्तेमाल करिए, तो इससे आपको इसका मैक्सिमम बेनिफिट, सबसे अच्छा बेनिफिट मिलेगा। अगर आप गिलोय को इस्तेमाल कर रहे हैं अपना वेट लॉस करने के लिए तो इसके अंदर आप मिला सकते हैं दो टेबल स्पून एलोवेरा जूस। और अगर आप गिलोय को इस्तेमाल करना चाहते हैं अपना डाइजेशन इंप्रूव करने के लिए तो आप इसके अंदर मिला सकते हैं दो टेबल स्पून आंवला जूस। तो ये तीनों तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो सिंपली आप गिलोय का जूस पानी में मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप ये दोनों चीज़ें भी इसमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से मिला सकते हैं, तो उससे आपको रिस्पेक्टिव जो भी बेनिफिट चाहिए वो और ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक बड़ा सा लाइक दीजिए और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसे फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस टाइम आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। तो चलिए इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.